दोस्तों एक अच्छी और आकरसक बोडी हर लड़के का सपना होता है लेकिन अपसोस की बात ये कि सो में से 10% लोगी अच्छी बोडी बनावाते हैं 90% लोग सालों मेनत करते रह जाते हैं दिमाग तब खराब होता है जब इतनी मेनत करने के बाद भी कोई रिस्पॉंस नहीं मिलता है बोडी की ग्रोथ एक जगे पर अठक जाती है हां दोस्तों दिमाग से मुझे एक चीज याद आई कि बोडी बनाते समय हमें सिर्फ पागलों की तरह मेनत करने से काम नहीं चलेगा हमें अपने दिमाग का भी भरपूर इस्तिमाल करना चाहिए तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ बोडी बिल्डिंग टिप्स देंगे और आपको उन गलतियों के बारे में बताएंगे जिनके बारे में आपको कोई नहीं बताता दोस्तों ये गलतियां छोटी जरूर है लेकिन अगर आप इन गलतियों को नजर अंदाज करते हो तो आप सालों साल मेनत करते रह जाओगे और आपके हाथ कुछ भी नहीं लगेगा तो दोस्तों एक बात मैं आपको गारांटी के साथ कह सकता हूँ कि अगर आपने आज का ये वीडियो पूरा देखकर समझ लिया कुछ गलतियों में सुदार करके जो जरूरी टिप्स हैं उनको फोलो कर लिया तो जो रिजल्ट आपको पिछले एक साल में नहीं मिले हैं वो रिजल्ट आपको मातर तीन मैने में देखने को मिलेंगे और आपको खुद ऐसास हो जाएगा कि वास्तम में ही हम बहुत सारी गलतियां कर रहे थे तो दोस्तों वीडियो को सुरू करने से पहले मैं आपके फाइदे की एक और बात आपको बताना चाता हूँ कि अगर आपने अभी तक मुझे इंस्टागराम पर फोलो नहीं किया तो भाई साप तुरंत जाकर कर लो क्यूंकि वाँ पर भी मैं एक्टिव रहता हूँ आपके सारे सवालों का जबाब देता हूँ और सबसे बड़ी बात ये कि वहाँ पर भी आपको फिटनिस के बारे में बहुत सारी पोस्ट मिल जाएंगी लिंक नीचे डिस्करप्शन बॉक्स में सबसे ओपर है जल्दी जाकर फोलो करो तो चलिए दोस्तों अब वीडियो को सुरू करके कुछ नई जानकारी हसिल कर लेते हैं देखो दोस्तों सबसे बड़ी और सबसे पहली गलती जो ज़्यादा तर लड़के करते हैं वो ये है कि डाएट पर फोकस न करना इस बात को तो आप सबी लोग जानते हैं कि बाड़ी बनाने में डाएट का बहुत बड़ा रोल होता है इस बात को आप ऐसे समझ सकते हैं कि मान लिया जाए कोई बड़ा बाड़ी बिल्डर है और वो दो दिन तक जिम नहीं जाता है छुट्टी कर लेता है तो क्या वो बोडी बिल्डर दो दिन तक डाइट फोलो नहीं करता है आपको क्या लगता है कि वो दो दिन तक कुछ भी उल्टा सिधा खा लेता होगा अगर आप ऐसा सोचते हैं तो ये आपकी सबसे बड़ी गलती है क्योंकि दोस्तों कोई भी प्रोफेशनल बोडी बिल्डर अगर किसी कारण बस दो चार दिन जिम नहीं जाता है तो वो अपनी डाइट को कभी नहीं छोड़ता है और इमांदारी से डाइट को फोलो करता है अब दोस्तों दूसरी बात मैं आपको बताओं कि आपकी दिन बर जो भी डाइट होती है उसमें 50% कारबो आड़ेट, 30% प्रोटीन और 20% हेल्दी फैट होना चाहिए ये सब कैसे होगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ जैसे कि आप दिन बर में 5-6 मील लेते हो तो एक मील में आप 100 गराम पनीर एड़ कर सकते हैं किसी मील में आप 2 कटोरी दाल ले सकते हैं और दोस्तों ठीक किसी तरीके से किसी मील में आप 2 गिलास दूद के साथ में 10 बादाम ले सकते हैं एक मील में आप 50 ग्राम सोय चंग को एड़ कर सकते हैं प्री वर्काउट में आप 250 ग्राम दई के साथ में दो उबले हुए आलू ले सकते हैं पोस्ट वर्काउट में आप 6 एग वाइट या फिर एक स्कूब बे प्रोटीन के साथ में दो केले ले सकते हैं तो इस तरीके से आप हर मील में प्रोटीन एड़ कर सकते हैं बहुती ज़्यादा सिंपल और आसान तरीका है लेकिन काफी लोगों को समझ में नहीं आता है यह फिर उन्हें पता ही नहीं होता है अब यहाँ पर आप लोग क्या गलती करते हो कि किसी मील में तो आपका सिर्फ कार्बो आड़ेट होता है और किसी मील में सिर्फ फैट होता है यानि जादातर मील से प्रोटीन गायव होता है तो दोस्तों यह छोटी छोटी बाते हैं इन पर ध्यान देना बहुत जरूरी है अब दोस्तों यहाँ पर दूसरी गलती आप लोग क्या करते हो कि प्रोग्रेशिव ओवरलोड नहीं लगाते हो यहाँ पर मैं आपको थोड़ा अच्छी तरह से समझा देता हूँ उधारण की तौर पर मान लिया जाए कि आप चेस्ट का वर्काउट कर रहे हो पहला सेट आपने बारवल बेंच प्रेस का 30 किलो से लगाया अब ज्यादा तर लड़के क्या गलती करते हैं कि दूसरे सेट को फिर से 30 किलो से लगा लेते हैं तो मेरे भाई मसल्स का साइज कैसे बढ़ेगा देखो दोस्तों आपको हर सेट में जो भी आप 3-4 सेट लगाते हो हर सेट में आपको बेट इनकरीज करते जाना है और रेपिटेशन को कम करते जाना है दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको चेस्ट का उधारन दिया है आप किसी भी body part की exercise करो उसमें आपको progressive overload लगाना ही लगाना है यानि आपको हर set में अपनी छमता के अनुसार कुछ न कुछ बेट जरूर बढ़ाना है अब दोस्तों यहाँ पर तीसरी गलती आप लोग क्या करते हो कि exercise इदर करते हो और आपका ध्यान कहीं और ही होता है कुछ नहीं होगा इसलिए exercise करते समय माइंड और muscles connection होना बहुत जरूरी है दोस्तों ध्यान रहे कि आप जिस भी muscles का workout कर रहे हो आपका पूरा focus उसी पर होना चाहिए 99% नहीं 100% होना चाहिए तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि हमेशा की तरह आज की वीडियो से भी आपको कुछ सीखने को मिला होगा ये वीडियो यहीं पर समापत होता है मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद